नमस्कार, मेरा नाम Omprakash Yadav है। मैं पटना बिहार में रहता हूँ और मैं एक पूर्व आईएएस अधिकारी भी हूँ। आज आपके सामने मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर बात करने के लिए उपस्थित हुआ हूँ। इसके पहले कि मैं अपनी बात शुरू करूँ, मैं थोड़ा सा अपना संक्षिप्त परिचय दे दूँ। परिचय देने का मेरा उद्देश्य कोई अपने बारे में अपना बखान करना, अपनी प्रशंसा करना नहीं है। मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि मैं किस परिवेश से आया और कहाँ तक पहुँचा, क्योंकि जीवन में महत्वपूर्ण ये नहीं होता है कि आप कहाँ हैं, जीवन में महत्वपूर्ण ये होता है कि आप कहाँ जाना चाहते हैं। जीवन में महत्वपूर्ण ये नहीं होता है कि आप कहाँ जा सकते थे, जीवन में महत्वपूर्ण ये होता है कि जीवन आप कहाँ तक गए। मूलतः मैं नालंदा जिला बिहार का रहने वाला हूँ। हमारे पिताजी एक मजदूर थे, आप यूँ कहें। हमारा पुश्तैनी घर नालंदा ज़िले के एक छोटे से गांव में है, सुंदरपुर उस गांव का नाम है। और हमारे दादाजी बहुत गरीब थे, दूसरे के खेत में मजदूरी करते थे और हमारे पिताजी कुल पांच भाई थे। चारों भाई बहुत अच्छे से पढ़ नहीं पाए गरीबी के कारण। हमारे पिताजी किसी तरीके से उस ज़माने में 1929 में, ये कहानी हमारे फादर बताते थे, उन्होंने मैट्रिक पास की, टेंथ को उसमें एलेवेंथ होता था मैट्रिक। गरीबी के कारण आगे नहीं पढ़ पाए और वो घर छोड़कर धनबाद चले गए। धनबाद कोयलरी कोयल माइंस के लिए जाना जाता है, काला सोना जिसको बोलते हैं, उस पर कई फिल्में भी बनी हैं। वहाँ चले गए और उन्होंने ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया। फिर धीरे धीरे Entrepreneurship का भाव जगा और उन्होंने अपने लिए एक फॉर्चून बनाया। कई कोयलरी के ओनर भी हुए और उसी दरमियान मेरा जन्म हुआ। यानी मूलतः रहने वाला मैं नालंदा ज़िले का हूँ, लेकिन मेरा जन्म और मेरी आरंभिक शिक्षा धनबाद में हुई। धनबाद में मेरे जन्म के बाद सरकारी स्कूल में क्लास, अगर मुझको ठीक से याद हो, क्लास फाइव तक मैंने सरकारी स्कूल में पढ़ा। नया डी कुसुंडा कोयलरी प्राथमिक विद्यालय नाम था। फिर उसके बाद से फिर हम एक कॉन्वेंट स्कूल में चले गए। पिताजी चाहते थे कि जो पैसे के अभाव में उनकी शिक्षा अच्छी नहीं मिल पाई तो उनके पुत्र को अच्छी शिक्षा मिल पाई। उस वक्त पैसे भी ठीक ठाक आ गए थे। तो imperial school of learning Jharia एक स्कूल है, उसका नाम इंडियन स्कूल ऑफ लर्निंग हो गया। वहाँ मेरा एडमिशन हुआ, वहाँ मैंने पढ़ाई लिखाई की, वहीं से टेंथ किया। उसके बाद फिर हम मुंगेर आ गए, वहाँ से हमने ग्रेजुएशन की पढ़ाई की।
जब कॉलेज की पढ़ाई मेरी ख़त्म हुई, तब तक हमारे परिवार की आर्थिक स्थिति बहुत ख़राब हो गई। हमारा जॉइंट फैमिली था, हमारे फादर पूरे परिवार को नेविगेट करते थे। जॉइंट फैमिली में हमारे चाचा ताऊ के लड़के और लड़की, यानी हमारे चचेरे भाई बहन, कुल मिलाकर ग्यारह बहनें और सात भाई थे। सबकी शादी हुई और जो जमा पूंजी थी वो ख़त्म हो गई। और जब मेरे पढ़ने का वक्त आया तो पिताजी के पास इतनी धनराशि भी नहीं, इतने पैसे भी नहीं थे कि किसी अच्छे शहर में हम बैठ के पढ़ें और आगे जा सकें। और वहीं से भी दोस्तों मेरे संघर्ष की कहानी शुरू हो गई। कॉलेज में पढ़ने के लिए हम मुंगेर चले गए, अपना ननिहाल। किसी बड़े शहर में भी जा सकते थे, दिल्ली में भी एडमिशन हमारा हो रहा था, लेकिन यकीन कीजिए मेरे पास इतने पैसे नहीं थे, या फिर मैं फादर को अननेसेसरी बर्डन नहीं देना चाहता था, क्योंकि उनके आंखों में वो दर्द, वो बेबसी, बदहाली और पैसे की कमी की तस्वीर बिल्कुल साफ दिखाई पड़ती थी। तो हमने समझौता किया और मुंगेर चले गए। आप यकीन कीजिए, एक टूटे से घर में, एक कमरे के चौथाई हिस्से में बैठकर मैंने पढ़ाई की है। कितनी रातें हमने चांदनी रात में बिल्कुल खुले छत पर बिताई होगी, मुझको याद नहीं है। साइकिल से 20-20, 25-25 किलोमीटर का सफ़र तय कर कॉलेज जाते थे। कई दिन मैंने दिन का खाना नहीं खाया होगा। भूखे पेट, पेट में गैस हो जाता था, दर्द करता था, लेकिन एक ही ध्येय मुझको टिका के रखा, और वो ये कि मेरे पास अब खोने को कुछ नहीं है और मैं एकमात्र अपने परिवार की उम्मीद, आशा का लौ हूं। मैं जब भी घर जाता था पिताजी के आंखों में मेरे लिए तैरते हुए सपने मुझे प्रेरित करते थे, मुझे उत्साहित भी करते थे। और उस आर्थिक बदहाली में भी मेरे सपनों की कमर कभी नहीं टूटी। ग्रेजुएशन पास करने के दरमियान मेरे कई दोस्त ने बहुत मदद की। एक डॉक्टर अभिजीत सेन गुप्ता है, अभी वो हाई स्कूल में शिक्षक हैं, उनको पद्मा अवार्ड के लिए भी नॉमिनेट किया गया। शानदार व्यक्तित्व। उनके पिताजी माताजी अब नहीं रहे, उन्होंने बहुत मदद की। डॉक्टर डी एन पंडित अभी बाबू कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं जूलॉजी के, कई पुरस्कार उन्हें मिले, उन लोगों ने बड़ी मदद की। लेकिन ये सबकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी।
लेकिन फिर भी इन लोगों ने हमारी मदद की। तो इन दोस्तों को मैं ज़रूर याद करूँगा। और बहुत सारे दोस्त हैं। फिर वहाँ से पास करने के बाद मेरे पास सिर्फ एक उद्देश्य था, सिर्फ एक लक्ष्य था, और वो लक्ष्य जो मेरे पिताजी के आँखों में सपनों की तरह कैद हो गया था। उन्होंने मेरे सपनों को अपने पलकों से, अपने पलकों पर सजा के रखा था। उन्होंने मेरे सांसों पर अपने पलकों से पहरा भी दिया था। मुझको याद है ग्रेजुएशन तक हम जब भी जाते थे गांव में तो अपने पिताजी के साथ ही सोते थे। तो उनके उस रक्षा कवच को मैं हमेशा महसूस करता था और उसी के सहारे मैं फिर पटना आया। मैं कितनी संघर्ष की कहानी आपको बताऊं। मेडिकल तैयारी के क्रम में मुझको याद है कि 82 में पटना में बहुत ठंडक पड़ी थी। मेरे पास एक हाफ स्वेटर था, चार दोस्त थे, एक दरी और एक कंबल था जिसमें तीन ही दोस्त सो सकते थे। वो चौथा दोस्त रात में उठ के पढ़ता था बेबस, इसलिए कि तीन ही दोस्त उस कंबल में सो सकते थे। तो उस संघर्षों को पार, मैं, मैं कोई अपनी गाथा नहीं दोहरा हूं, मैं बताना ये चाह रहा हूं कि जब संघर्ष आपके जीवन में आता है, जब ईश्वर आपको छड़ी से मारता है ना, तो ईश्वर आपको दंड नहीं दे रहा होता है, वह आपको रेस में और तेज दौड़ने के लिए प्रेरित करता है। मुझको भी वही उस वक्त तो नहीं महसूस करता था, लेकिन अब लगता है कि कदाचित वही था। फिर पटना में आए और सिविल सर्विसेज की तैयारी शुरू की। मुझको याद है कई शाम हम लोग खाना नहीं खाते थे। मुझको याद है साइकिल से 28-28 किलोमीटर पैदल चलते थे। Doctor Vinay Kanth, doctor Daisy Narayan, doctor Imtiaz Ahmad, ये वैसे शिक्षक थे जिन्होंने मुझे बहुत बहुत सिखाया। मेरा एक दोस्त है शुभेंदु जयपुरियार, हम लोग मिल करके सपने सजाते थे। अभिजीत जो बाद में सिविल सर्विसेज में ही आए। पहले मैं डॉक्टर बनना चाहता था, आपको मैंने एक बार दो बार बताया भी है, लेकिन संभव हमारे फादर चाहते थे कि हम सिविल सर्विसेज में आ जाएं, क्योंकि 1971 में उस वक़्त प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी थी और उनकी एक नीति थी राष्ट्रीयकरण की। तो राष्ट्रीयकरण की नीति के कारण इकहत्तर में 1971 में हमारे फादर का कोयलेरी नेशनलाइज हो गया और हम लोगों को, हम लोग, हम लोगों की सारी संपत्ति जब्त हो गई और हमारे फादर को उसी कोयलेरी में नौकरी करनी पड़ी जहाँ के वो ओनर थे। तो उनके जहन में ये बात बैठ गई थी कि ज़िले का कलेक्टर एसपी बहुत पावरफुल होता है और वो हमको हमेशा इंसिस्ट करते रहे कि तुमको सिविल सर्विसेज में जाना है। हो सकता है कि वो मेरे बैक ऑफ द माइंड में या पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड था हमारे फादर का, वो हुआ और फिर हम सिविल सर्विसेज की तैयारी की और फिर हम नौकरी में आ गए। नौकरी भी बहुत शानदार तरीके से मैंने की।
राज्य के अलग अलग उच्च पदों पर रहे और जिसको बहुत ही, जिसको हम लोग बोलते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल और बिल्कुल अपराइट तरीके से मैंने नौकरी की। अच्छा नाम भी हुआ, आज भी एडमिनिस्ट्रेटिव सर्किल में हमारे अच्छे नाम हैं, लोग अच्छे अधिकारी के रूप में मुझे जानते हैं और इस बात का मुझे बहुत संतोष भी है। लेकिन इसी बीच कुछ ऐसे कारण हुए, इनफैक्ट आप यूँ समझें कि अब एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस और ख़ासकर पुलिस सर्विसेज और एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में जब आप जाते हैं तो आप कुछ बैड हैबिट्स के शिकार हो जाते हैं। मुझे सिगरेट पीने की आदत लग गई और नॉनवेज खाने का मैं बड़ा शौकीन हो गया। इन दोनों कारणों से और कुछ और बैड बैड फूडिंग और ईटिंग हैबिट्स हो गई, जिसके कारण हेल्थ से रिलेटेड कुछ चुनौती हो गई। बॉडी बहुत बल्कि हो गया, कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ गया, बीपी बढ़ गया, स्ट्रेस लेवल बहुत हाई रहता था। उन दिनों मैं नेपाल के बॉर्डर पर एक जगह है, वहीं पर पोस्टेड था। माओवादी गतिविधि बहुत बढ़ी हुई थी, उन कारणों से मेरा स्ट्रेस लेवल बहुत बढ़ गया था। तो किसी डॉक्टर के संपर्क में जब गए तो इनफैक्ट ब्लॉकेज भी डिटेक्ट हो गया था, तो उसकी जो मेडिसिन होती है वो लेना शुरू किए। इसी क्रम में हमारे एक जूनियर साथी जो दूसरे सर्विसेज में थे, उन्होंने बताया कि न्यूट्रीलाइट कुछ ब्रांड है, उसका प्रोडक्ट आप लीजिए। तो मुझको कोई ज़्यादा जानकारी थी नहीं, तो उस न्यूट्रीलाइट ब्रांड को लेने लगे। अच्छा फ़ायदा भी किया। हमारी मिसेज का जन्म बेशक बिहार शरीफ में हुआ, लेकिन उनकी पूरी शिक्षा राजस्थान में हुई, बनस्थली में। तो वो शादी के बाद घर में ही रहती थी और फिर ये हुआ कि उस मित्र ने कहा कि इसका एक बिज़नेस भी हो सकता है। तो कोई बिज़नेस का ऐसा कोई भाव था नहीं, लेकिन एक दो घटना हमारे सेवा काल में हुई। हमारे एक दो बैचमेट का निधन हो गया स्वास्थ्य कारणों से, और जब उनका निधन हुआ तो उनके फैमिली का पूरा इकोनॉमी था, पूरा फाइनेंस था, वो गड़बड़ हो गया। तो उसके कारण हमको भी डर लगा रहता था कि अगर सिंगल इनकम पर घर चल रहा है, आप कितने भी बड़े पद पर हों, उस पद पर कोई चुनौती हो जाएगी तो आपको बहुत कठिनाई होगी। बट समहाउ जीवन ठीक ठाक चल ही रहा था, तो ऐसा कोई थॉट नहीं था। तो अनमने ढंग से हमारी वाइफ ने इस बिज़नेस को शुरू कर दिया और उसको हम सपोर्ट करना शुरू किए। और फिर एक दो बड़े सेमिनार्स देखे हमने, इसके चीज़ों को पढ़ा, कुछ किताबें पढ़ी, पढ़ने की आदत शुरू से ही थी। तो जब किताबों को पढ़ा तो फिर मुझको लगा कि पार्ट टाइम में बचे हुए समय में बगैर किसी बड़े इन्वेस्टमेंट के और बिल्कुल जिसको बोलते हैं ऑनेस्टी से हार्ड वर्क करके कोई बिजनेस खड़ा किया जा सकता है तो करना चाहिए। और वहीं से Direct Sell Business की शुरुआत हमारी हुई। दोस्तों, मैं आपसे इस स्टोरी को सिर्फ इस इसलिए शेयर कर रहा हूं कि हम आपसे बात कर सकेंगे कि ये Direct Sell Business है क्या।
और Direct Sell Business किसी व्यक्ति को क्यों कर लेना चाहिए? आप सबको पता है कि कोविड के बाद दुनिया की पूरी अर्थव्यवस्था बदल चुकी है। पूरा समाज, पूरी अर्थव्यवस्था, बिजनेस के मॉडल, टेक्नोलॉजी, ये बहुत कुछ बदल चुका है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, उसके इंटरवेंशंस, इन सभी इसको बोलते हैं डिसरप्शन इन टेक्नोलॉजी या टेक्नोलॉजिकल डिसरप्शंस। तो ये सारी चीजें हो चुकी है। ऐसी स्थिति में Direct Sell Business क्या किया जाना चाहिए? एक मिडिल क्लास व्यक्ति जिसके पास समय, पूंजी, बैकग्राउंड, रिस्क लेने की इनकैपेसिटी के दरमियान ऐसी परिप्रेक्ष्य में वो क्या कर सकता है? तो हम आपके साथ पूरी सीरीज लेकर आ रहे हैं जिसमें हम आपसे बात करेंगे कि why direct sell, direct sell किसी व्यक्ति को क्यों करना चाहिए? क्या डायरेक्ट सेल एक बिजनेस का जेन्युइन मॉडल है? क्या डायरेक्ट सेल कोई इंडस्ट्री है? भारत सरकार का पर्सपेक्टिव क्या है? NITI Aayog direct sell business के बारे में क्या कहता है? आजकल एक इकोनॉमी में वर्ड है जिसको हम लोग बोलते हैं गिग इकोनॉमी, और ये गिग इकोनॉमी जिसको फ्रीलांसिंग भी लोग बोलते हैं, बट उसका appropriate word gig economy. Gig economy के बारे में नीति आयोग क्या कहता है? एक रिपोर्ट के अनुसार नीति आयोग ने कहा है, इनफैक्ट थोड़ा पुराना रिपोर्ट ही है, दो तीन चार साल पहले का, जो कहता है करीब करीब 40-45 लाख लोग इस गिग इकोनॉमी के जरिए भारतीय अर्थव्यवस्था में जीडीपी में कंसिडरेबल कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं। Direct Sell Business को मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स ने क्यों रिकॉग्नाइज किया है? क्यों इसके लिए रूल्स आ रहे हैं? ई कॉमर्स को रेगुलेट करने के लिए क्यों रूल्स प्रपोज्ड हैं? तो मैं उस पर पूरी सीरीज में बात करूंगा कि why direct sell, what are the special features of direct sell. और डायरेक्ट सेल में भी बहुत सारी कंपनियां हैं जो डायरेक्ट सेल के आ, पूरे ब्लैंकेट में आती हैं, लेकिन डायरेक्ट सेल में भी किस कंपनी के साथ डायरेक्ट सेल का बिजनेस करना चाहिए, how to choose a genuine and how to choose a right company, उसके क्या फीचर्स हो सकते हैं, कौन-कौन से चीज है जिसको कंसिडरेशन में रखना चाहिए इन ऑर्डर टू, और, और you can say while choosing a direct sell business and while choosing a company for direct sell business, what are the special features which should be taken into account, किन चीजों को कंसिडर करना चाहिए। इन पूरे विषय पर मैं कम से कम 30 कारण आपको बताऊंगा कि why direct sell business, why this direct sell business is the need of the hour, not only for you and your family but for society and country as a whole.
देश की बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था में Direct Sell Business का क्या योगदान होने वाला है, मैं 30 कारण बताऊंगा, 30 फीचर्स बताऊंगा और उसके बाद मैं कम से कम 25 फीचर्स की बात करूंगा कि कैसे कोई जेन्युइन और ग्रोइंग, एवरलास्टिंग, फ्यूचरिस्टिक, अ, अ, कंपनी को चुनना चाहिए। किस कंपनी को चुनना चाहिए जिसमें आप बहुत ग्रो कर सकते हैं, कौन सी कंपनी जेन्युइन है, कौन सी कंपनी के, अ, सेल्स एंड मार्केटिंग प्लान और कंपनसेशन प्लान जेन्युइन है, कौन सी कंपनी के सारे activities as per the rules and as per the policy of government of India है, कौन सी पॉल-, कौन सी कंपनी है जो इस टेक्नोलॉजिकल डिसरप्शंस के साथ आगे बढ़ रही है, यानी कौन सी वो कंपनी है डायरेक्ट सेल की जिसके साथ अगर हम जुड़ें और उसके साथ कदम से कदम मिलाकर बढ़ें तो हम एक शानदार भविष्य का निर्माण कर सकते हैं और हम अपना कैरियर बना सकते हैं। और इसके लिए आप जुड़े रहिए, मैं पूरी सीरीज लेकर के आ रहा हूं और एक-एक बिंदु पर विस्तार से, तथ्यों के साथ, आंकड़ों के साथ, नियम और कानून के दायरे में आपसे बात करूंगा और उसको सुनने के बाद आप बिल्कुल स्पष्ट हो जाएंगे कि how to choose a direct sell business, why to choose a direct sell business and how to choose a right company in doing business. और एक चीज हमेशा याद रखिए दोस्तों, आजकल एक भरमार चल गई है और एक पेशा बन गया है मोटिवेशनल स्पीकर्स का। जो व्यक्ति अचीव किया है वही आपको सही रास्ता दिखा सकता है। यानी अगर कोई व्यक्ति डॉक्टर नहीं है तो आपको डॉक्टर बनने का रास्ता नहीं बता सकता है। कोई व्यक्ति अगर इंजीनियर नहीं है तो इंजीनियर बनाने का रास्ता नहीं बता सकता है। कोई व्यक्ति अगर मैथमेटिक्स नहीं पढ़ा है तो आपको मैथमेटिक्स के फॉर्मूले नहीं बता सकता है। ठीक उसी प्रकार जिस व्यक्ति ने डायरेक्ट सेल का बिजनेस नहीं किया है और किसी सही कंपनी में काम नहीं कर रहा है तो वो सिर्फ मोटिवेशनल स्पीकर हो जाने से आपको सही रास्ता बता देगा, इस भ्रम में कदाचित नहीं रखें। इस बात को हमेशा याद रखिए, क्योंकि कहता है content without speech, speech without content is an announcer and speech with content is a speaker, but speech, content and experience make a good leader. अगर इन चीजों में आपको बढ़ना है तो लीडर की बात सुनिए, अनाउंसर और स्पीकर की बात मत सुनिए। मैं इस पूरी सीरीज के साथ आपके समक्ष आ रहा हूं ताकि आपको जेन्युइन तरीके से, सही तरीके से मदद कर सकूं और आप आगे बढ़ सकें और सफल हो सकें। नमस्कार।